आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
देखिए, हमारे पास एक प्रश्न दिया गया है, निम्नलिखित फलनों का x के सापेक्ष अवकल गुणांक ज्ञात कीजिए। साइन इनवर्स बड़ा कोष्ठ में x, करणी में एक माइनस एक्स माइनस करणी में x गुणे करणी में एक माइनस एक्स का वर्ग, ठीक? ये हमारा प्रश्न दिया गया है। सबसे पहले तो हम क्या करेंगे, इसको मान लेंगे, माना y बराबर साइन इनवर्स, ठीक, और बड़ा कोष्ठ में क्या है x, और फिर करणी में कितना है, यह है एक माइनस एक्स और माइनस करणी में कितना x और फिर करणी में कि, करणी में कितना है एक माइनस एक्स का वर्ग। ये हमारा प्रश्न है, ठीक। अब हमें क्या करना है, इसको हल करना है। तो कैसे हल करेंगे, तो देखिए, अगर हम क्या करते हैं, अवकलन करने से पहले मान लेते हैं, माना करणी में x बराबर क्या, साइन थीटा, ठीक, और x बराबर यहाँ पे साइन फाई, ठीक। हमने क्या किया, इस साइन फाई हमने क्या किया, इसको मान लिया। तो अगर हम यहाँ से कॉस थीटा निकालें तो ये क्या होता है, ये होता है करणी में एक माइनस साइन का वर्ग थीटा, ठीक, यही होता है, क्योंकि हमें पता है कि साइन का वर्ग थीटा प्लस कॉस का वर्ग थीटा बराबर कितना होता है, एक होता है। तो यहाँ से इतना हो गया। अब हमारा यहाँ पे साइन के वर्ग थीटा, साइन की जगह क्या है, करणी में एक्स, तो यहाँ पे कॉस थीटा क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा करणी में, करणी में क्या आ जाएगा, एक माइनस एक्स, क्योंकि करणी में एक्स का जब वर्ग होगा तो क्या होगा, एक्स बचेगा। अब यहाँ पे देखिए क्या हो जाएगा, इसी प्रकार कॉस फाई निकालते हैं तो कॉस फाई क्या हो जाएगा, करणी में एक माइनस साइन का वर्ग फाई, ठीक। तो यहाँ से जो कॉस फाई आएगा वो कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा करणी में एक माइनस, ये क्या है आपका एक्स का वर्ग, ठीक। अब आप क्या कीजिए, यहाँ पे इसको रख दीजिए, तो देखिए क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा y बराबर साइन इनवर्स, ठीक, बड़ा कोष्ठ में x की जगह क्या रहेगा, साइन फाई, ठीक, और गुणे में यहाँ पे एक करणी में एक माइनस एक्स की जगह क्या रहेगा, कॉस थीटा, ठीक, और फिर यहाँ पे माइनस, माइनस क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा कॉस फाई और गुणे में क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा साइन थीटा, ठीक, यही होगा। और इसको हम क्या कर दें, करणी में कर दें, ठीक। अब देखिए हमें पता है एक सर्वसम का, यहाँ पे लिखते हैं, हमें पता है कि साइन ए माइनस बी का जो सूत्र होता है वो क्या होता है, ये होता है साइन ए गुणे कॉस बी और माइनस कॉस ए गुणे कितना, साइन बी, ठीक। अगर इस सर्वसमका का प्रयोग यहाँ से वाई बराबर क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा साइन इनवर्स और बड़ा कोष्ठ में साइन साइन फाइव माइनस क्या हो जाएगा? थीटा हो जाएगा, ठीक। अब देखिए साइन इनवर्स से क्या होगा? साइन हट जाएगा, तो वाई बराबर क्या आ गया? फाइव माइनस थीटा। अब देखिए फाइव आपका क्या था, इसको लिख लेते हैं वाई बराबर। अब फाइव यहाँ से हम निकाल लेंगे, यहाँ से फाइव, यहाँ से फाइव कितना आ जाएगा? ये आ जाएगा साइन इनवर्स एक्स, ठीक। और यहाँ से अगर हम थीटा निकालते हैं तो थीटा बराबर क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा साइन इनवर्स करनी में एक्स, ठीक, यही होगा। अब यहाँ से फाइव की जगह क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा sine inverse x minus sine inverse करनी में कितना हो जाएगा? एक्स। अब हम क्या करते हैं, यहाँ पे x के सापेक्ष अवकलन कर लेते हैं। तो यहाँ पे लिखेंगे x के सापेक्ष, x के सापेक्ष अवकलन, अवकलन करने पर, ठीक। X के सापेक्ष जब अवकलन करेंगे तो d बाई डी एक्स बराबर d बाई डी एक्स और ये हो जाएगा साइन इनवर्स एक्स और minus d by d x sine inverse क्या हो जाएगा? करनी में एक्स। अब यहाँ पे क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा, ये वाई है आपका, ठीक। तो ये क्या हो जाएगा? डी वाई बटा डी एक्स बराबर, इसका अवकलन क्या हो जाएगा? एक बटा करनी में एक माइनस एक्स का वर्ग और माइनस ये हो जाएगा एक बटा करनी में एक माइनस करनी में क्या हो जाएगा? एक्स का वर्ग, ठीक। और श्रृंखला नियम से d by d x, x की घात एक बटा दो। अब हमें पता है कि d by d x x की घात एन क्या होता है? एन एक्स की घात एन माइनस एक। तो यहाँ से अगर हम इसका प्रयोग करें तो क्या हो जाएगा? डी वाई बटा डी एक्स बराबर एक बटा करनी में कितना? एक माइनस एक्स का वर्ग, ठीक। और माइनस क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा एक बटा करनी में एक माइनस एक्स और फिर इसका अवकलन क्या हो जाएगा? एक बटा दो करनी में कितना? एक्स, ठीक। अब देखिए यहाँ से ये क्या हो जाएगा? डी वाई बटा डी एक्स बराबर एक बटा करनी में क्या हो जाएगा? एक माइनस एक्स का वर्ग, ठीक, और माइनस अगर करनी में एक्स को अंदर भेजते हैं तो क्या हो जाएगा? एक बटा दो और यहाँ पे अब क्या हो जाएगा? करनी में एक्स को अंदर भेजेंगे तो एक्स और माइनस एक्स गुणा एक्स क्या हो जाएगा? एक्स का वर्ग हो जाएगा, ठीक। तो ये हो जाएगा आपका उत्तर। धन्यवाद।
Class सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।